हलो दोस्तो नमस्कार स्वागत है आपका study for life यूटूब चैनल में model answer की series जो मैंने शुरू की थी पहले लेकिन फिर बंद कर दी थी क्योंकि अग्जाम नहीं था अभी चुकि अब कुछी समय में अग्जाम हो सकता है हो सकता अगस्त में हो सितंबर में हो या जुलाई लाश्ट में वैसे जुलाई में तो समभावना नहीं है अगस्त सितंबर में ये paper अगर नॉर्मल सिच्वेशन हो जाती है तो अगस्त सितंबर में paper हो सकता है तो GS के model answer कुछ कुछ डालते रहेंगे आपको Saturday और Sunday को सुबह 8 बजे model answer मिलेंगे बाकी दिन regular class रहेगी तो आईए मैंने पटना कलम और मौरे कला दो आपको पढ़ा दी है आज मैं बात करूंगी पाल कला पर पाल कला में आपको क्या क्या बताना है चार प्रकार से बता देना है प्रस्तावना इसके प्रकार सीमा और निसकर्स प्रस्तावना में आपको धीमन और वीतपल का नाम दे देना है ये आठा आठ से वारवी सताब्दी में प्रचलित्ती ये बता देना है प्रिकारिस्के हैं, इस्थापत, मूर्ती कला, मुर्दबान कला, चित्र कला और वित्ती चित्र सीमा इसकी हैं कि सीमित कलाकार है, प्रिस्तर कला का प्रियोग कम है, चित्र कला का प्रियोग भी कम दिखता है उसके बाद निसकर्स दे देंगे, सुझाओ देते हुए आईए देखते हैं भूमिका कैसे लिखनी है बिहार प्रदेश की कला परंपरा अत्यंद सम्रिद साली रही है और इस कला परंपरा को पाल युग में अत्यदिक मजबूती मिली जिसका प्रमार आज भी विविन स्थानों पर उपलाब्ध है पाल सासकों वह ततकालिन संतों द्वारा पाल कला का विकास आठवी से बारवी सदी के मद सफलता पूरवक किया गया इसके अवसेज बिहार और बंगाल के एक बड़े छेतर से प्राप्त हुए है प्रसिद कलाकार धीमन और बीत पाल ने चितर कला मूर्ति कला और धातूं को डालने में अपनी दच्छता के कारण प्रभूत या स्प्राप्त कर लिया था ये दोनों पिता पुत्र धर्मपाल वा देवपाल के समकालिन थे इस काल में बिक्सित हुई बिविन कलाओं तता उनकी विसेश्टाओं को निमलिकित सीर्षकों के अधीन किया जा सकता है यहां तक आप भूमिका लिखिएगा और ये वाला अगले यहां से लिखिएगा अगले पेराग्राप में हमने आपको कई वार बताया है जियेज में हेडिंग डालने की कोशिस ना करें सब चीच पेराग्राप में बताएं इस्थापत कला के छेत्र में पाल काल में अनेक महाबियार, इस्तूप, चैत, मंदिर और एवं दुर्गों का निर्माड हुआ इस काल की इस्थापत कला पर बौध एवं बैशनव दोनों धर्मों का इसपस्ट प्रभाव दिखाई देता है बिविन महाबियारों में ओदंतपुरी, नालंदा, विक्रमसिला, एवं सोमपुरी बिहारों की स्थापना का स्रे पाल सासक, धर्म पाल वा देव पाल की कला प्रभरति को जाता है नालंदा में बिविन योगों में बने मंदिर और स्थूप बिहार आदी में पाल सासकों का प्रमुक योगदान रहा इस काल में बौद विच्छों के लिए बने आवास एक निस्चित योजना को प्रदर्सित करते हैं विक्रम सिला महावियार के अवसेज पाल यूगी निस्थापत कलाका की विसिष्टता को प्रदर्सित करता है यहां एक मंदिर और इस्तूप मिले हैं इसके अतरिक्त कहल गाओं का गुफा मंदिर तथा गया इस्तित विष्णूपद मंदिर का अर्दमंडप सूरजगड़ा जैमंगल इत्यादी पाल कला के ज्वलन्त एवं प्रत्यक्ष उधारण है पाल यूग में मूर्ती कला का अत्यदिक विकास हुआ पहले पराग्राप में क्या था इस्ताफत इसमें क्या है मूर्ती कला बिसेश कर पत्थर वा कासे की प्रत्माएं काफी निर्मित होने लगी कास प्रत्माओं के निर्माड की सहली का जनक धीमन और उसके पुत्र बीत पाल को माना जाता है पाल कालीन मूर्तिकला की सहली को मद्द कालीन मूर्तिकला की पूर्वी सहली के नाम से प्रसिद्धी प्राप्त है इस काल की कांस प्रतमाय साचे में ढली होती थी ऐसी मूर्ति नालंदा एवं कुक्रिहार गया से प्राप्त हुई है इस काल की अधिकांज मूर्तियां बौध धर्म से प्रिवावित हैं हिंदू धर्म के सभी देवी देवताओं का निर्माड हुआ जैसे विश्नू, वल्राम, सूर एवं गड़िस की मूर्तियां पाल कालिन प्रिस्तर प्रित्माएं भी कलात्मक सुन्दर्ता का उत्तम उधारन प्रिस्तुत करती हैं ये मूर्तियां काले बेसाल्ट पत्थर की बनी हैं जो संथाल परगना एवं मुंगेर से प्राप्त की गई हैं सामान्यता इन मूर्तियों में केवल सरीर के सामने वाले भाग को दिखाया गया इन मूर्तियों में अलंकार की प्रधानता है मुखता देवी देवताओं का ही चित्रण किया गया है सभी मूर्तियां कलाकार की सिल्प गत पक्वता को दर्साती है पाल काल में अगला है म्रदवाण्ड पर पाल काल में म्रदवाण्ड के सुन्दर वा कलात्मक रूपों का विखास हुआ है इस कला का विखास सजावट थेतू हुआ और ऐसी मूर्थियों दीवारों पर बनाई जाती है जिसमें धार्मेक एवं सामान जीवन के द्रस से देखे जा सकते हैं मृद्वान्नों पर धार्मेक प्रवाव भी द्रिश्टी गोचर होता है कलात्मक सुन्दर्ता का उत्कृष्ट उधारन एक तक्ती पर एक इस्तिरी की बैठी हुई मुद्रा को दर्साया गया है एक हाथ में आईना लिए वह अपने रूप को निहार रही है चेरे की सुन्दर्ता और भोलापन उब्रे हुए उरोज और उसकी पतली कमर के माध्यम से उसके सारीर एक सौंदर पर ध्यान केंद्रित करने का प्रियास किया गया है उसके सरीर को आभूशनों से ढख कर उसकी सुन्दर्ता को और आकरसक बनाया गया है पाल काल की चित्रकला पर अगला पैराग्राप दो रूपों में प्राप्त है एक पांडू लिपियों पर दूसरी दीवारों पर पांडू लुपियों में विसाय बस्तू के अनकूल एबम सजावटी चित्रण देखे जा सकते हैं चित्रित पांडू लुपी बर्तमान में केम्रिज विस्विद्याले में सुरच्छित है इसमें प्रात्मिक रंगों में लाल, नीला, काला, सफेद रंगों का तता सायक रंगों में हरा, बैगनी, हलका, गुलाबी एबम दूसर रंगों का प्रियोग किया गया है पाल कला में चित्र कला का एक अन रूप भित्ती चित्र भी है यह रूप नालंदा जिले के सराद स्तल से प्राप्थ हुआ है यह मुलता अजन्ता कला से प्रेरित है यहां ग्रेनाइट पत्थर से बने हुए एक बड़े चब उत्रे के नीचे के भाग पर और कुछ ज्यामिती आकार के फूलों की आकरतियां एबं मनुस्यों तथा पस्वों का चित्रन किया गया है कुछ आकरतियों में हाती, घोड़ा, नर्त की, बौधिसत की आकरती इस पश्ट रूप से पहचानी जा सकती है अब देखते हैं इस कला की सीमा है क्या है हेडिंग इसको भी नहीं देना है, बस मैंने तो समझाने के लिए दे दी है पाल कला अपनी कास मूर्तियों के लिए बिसे इस रूप से ख्याती प्राप्त है लेकिन कासे को सांचे में डालने की इस तकनीक पर कुछ एक कलाकारों का अधिकार है इन कलाकारों में हम दीमन और बीतपाल के अलावा किसी तीसरे का नाम नहीं सुनते कारण यहीं भी हो सकता है कि पाल सासकों ने इनी दो कलाकारों को सन्रचन दिया होगा और इस कला को आगे बढ़ाने का प्रियास नहीं किया होगा प्रिस्तर मूर्ति कला में कुछ एक अबबादों को छोड़ दिया जाए तो सिर्फ आगे के भागों का ही अच्छी तरह निर्माड किया जाता था अत्यादिक अलंकरण के कारण इन मूर्तियों में कृत्रिम्ता भी आ गई पत्तर पर पॉलिस करने की तकनीकी भी मौर काल जितनी उत्कृष्ट नहीं है इन मूर्तियों में गुप्त कला की साधगी का भी अभाव है इसके बाद हम निसकर्स दे देंगे इन सीमाओं के बाबजूत पाल काल में जिस कला सैली का जन्म हुआ उसे ही हम मद कला की पूर्व सैली कहते हैं पाल कला ने केवल भारत ही नहीं बरन दच्छड पूर्वी एसिया की कला को भी प्रवावित किया था कहा जाता है कि तिबबत का प्रतम ब्यार ओधंत पुरी की इस्थापत कला के आधार पर बना है दच्छडपूर वेसिया के बहुत सारे विहार सोमपूरी विहार से प्रभावित है पाल काल के कलात्मक अफसेस नेपाल रॉयल एसियाटिक सुसाइटी कलकत्ता कला भवन कासी बोश्टन संग्राला अमेरिका में सुरच्छत है इस प्रकार पाल कला में कला के बिविद बिदाओं का काफी विकास हुआ सांस्कृतिक संग्म और धार्मिक सह सुनता की दृष्टी से भी पाल कला का अपना महतपून स्थान है तो यह आपकी पाल कला का मॉडल आंसर था आप इस पर अपना आंसर लिख के देख सकते हैं या इसे पढ़कर इस वीडियो को देखकर आप अपना नोट्स तयार करके आंसर लिख सकते हैं से सुनकर चीजों को समझ कर कैसे अंसर लिखना है आप अपना अंसर लिख सकते हैं आसा है आपको ये समझ में आएगा अगर समझ में आए तो इसे लाइक करें सेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद